दोस्तों, आप लोगों के कमेंट को देखते हुए मैंने आप लोगों के सामने आज जियोग्राफी का सेट नंबर वन लेकर आया हूं। जिस तरह से मैंने आप लोगों को इतिहास में छह सेट प्रोवाइड किया हूं, इस तरह से हमारे टीम के मेंबर्स ने आप लोगों के लिए हाफ ईयरली एग्जाम के अकॉर्डिंग आठ सेट तैयार किए हैं, जिसमें से मैं आप लोगों को आज बताने वाला हूं सेट नंबर वन। इसके बाद अगर आप लोग देखना चाहते हैं कि सर हाँ सेट टू सेट थ्री होना चाहिए, तो एक बार आप लोग जल्दी से कमेंट कीजिएगा, क्योंकि कमेंट को देख के ही मैं आप लोगों के लिए क्वेश्चन लेकर आता हूं। तो लेट ना करें, जाएं जल्दी से मेरे दोस्तों प्ले स्टोर से Missile Classes के आपको डाउनलोड कीजिए, और डाउनलोड करने के बाद याद रखिएगा आप फाइनल एग्जाम में अगर चाहते हैं सर एग्जाम से पहले हमें सिलेक्टेड question की तैयारी करना है, तो याद रखिएगा मेरे दोस्तों इस एप्लीकेशन के माध्यम से सुबह शाम दोनों टाइम ऑनलाइन क्लासेस हो रही है। तो लेट ना करें, जाएं ज्वाइन कीजिए और ऑनलाइन क्लास का आनंद लीजिए, और वो भी कम से कम पैसा में सारा सब्जेक्ट का बेटर तरीके से सुबह और शाम दोनों टाइम लाइव क्लास की तैयारी करें। चलिए सर, क्वेश्चन निम्नलिखित केंद्र शासित प्रदेशों में किसकी साक्षरता उच्चतम है?
क्वेश्चन पे आते हैं।
आप सभी से पूछा गया मेरे शेर शेरनियों कि जैसे भारत में 28 राज्य भाई, तो इन 28 राज्य में सबसे ज्यादा पढ़ा लिखा राज्य कौन हो जाएगा? हमारा केरल। सबसे गरीबी में कौन आता है भाई? सबसे मतलब अनपढ़ में बिहार आती है। एक्चुअली बिहार नहीं होना चाहिए भाई, लेकिन मेरे दोस्तों बिहार आ जाती है। तो इसमें आपसे पूछा गया कि केंद्र शासित यूनियन टेरिटोरी में सबसे पूछा गया है कि साक्षरता दर कौन है, सबसे ज्यादा पढ़ा लिखा कौन है भाई? तो बताएंगे सर हमारा लक्षद्वीप होगी। कौन होगी भाई? लक्षद्वीप होगी। इस बात को आप लोग अच्छी तरह से ठान लीजिएगा, ठीक है भाई। आते हैं सर अगला question, 2011 के जनगणना के अनुसार भारत की जनसंख्या घनत्व कितनी है? आप सभी को बताते चलो मेरे दोस्तों, 2011 के जनगणना के अनुसार भारत के जो आबादी थी ना, मोदी सरकार कहते थे मेरे देश के सवा सौ करोड़ देशवासियों, कहते थे ना भाई, इसकी आबादी थी, याद रखिएगा मेरे दोस्तों 121 करोड़, ठीक है, जो हमारे देश की आबादी आज 140 करोड़ पार कर चुकी है ना भाई। तो वहीं पूछा गया कि जनसंख्या घनत्व कितनी थी, मतलब एक किलोमीटर एरिया में कितना व्यक्ति रहा करते थे, तो बताएंगे सर 382। क्या बताएंगे भाई? 382। question को लेवल चेक कीजिएगा, ठीक है। भारत में सर्वाधिक जन वृद्धि की अवस्था है, बताएं बताएं मेरे दोस्तों, भारत में सबसे ज्यादा जन वृद्धि जो हुई है ना, वो कौन से साल में हुई है? तो उन्नीस सौ इक्यानवे से लेकर उन्नीस सौ दो हजार एक में सबसे ज्यादा अगर जनसंख्या बढ़ी है अभी तक, तो दो हजार सॉरी उन्नीस सौ इक्यानवे से लेकर 2001 के बीच में, इन 10 साल के बीच में सबसे ज्यादा जनसंख्या में वृद्धि हुई है। question पे आते हैं सर, नेक्स्ट question, तमिलनाडु में कौन सी भाषाई परिवार प्रमुख है? आपको पूछा गया है मेरे दोस्तों कि तमिलनाडु जो हमारे राज्य है इसमें कौन से भाषाएं भाई, तो बताएंगे सर हमारा हो जाएगी क्या? द्रविड़। क्या हो जाएगी? द्रविड़, ठीक है। आपसे पूछा गया भाषाई परिवार, भाषा पूछता है तो तेलुगु भाषा भाई, लेकिन यह नहीं है भाई। चलिए अगला question पे आते हैं कि भारत में आगामी जनगणना किस वर्ष होने वाली है? आप सभी को पता है मेरे दोस्तों कि हमारा जो आगामी जनगणना था 2021 में होने वाला था, लेकिन क्या 2021 में हमारे जनगणना हुई? नहीं हुई। क्यों? क्योंकि हमारे देश में कोरोना वायरस आ गई थी और इसी कारण से हमारे देश में एक जनगणना नहीं हुई। लेकिन सरकार ने क्या, सरकार ने ये अपडेट दिए हैं कि 2025 में जनगणना होने वाली है, ठीक है। तो इस तरह से इसका ऑप्शन, ऑप्शन नंबर आप डी लगा सकते हैं, ठीक है। question नंबर नेक्स्ट पाते हैं, निम्नलिखित में से किस देश में भारतीय अप्रवासी की संख्या कम है? अप्रवासी का मतलब जो दूसरे देश से आती है भाई, तो बताएंगे देखिए सबसे कम अगर आपसे पूछा जाएगा ना तो बताएंगे सर हमारा न्यूजीलैंड होगा।
भारत में किस देश में भारतीय अप्रवासियों की संख्या सबसे कम है बताएँ? न्यूजीलैंड में, ठीक है। चलिए सर क्वेश्चन पे नेक्स्ट पे आते हैं, निम्नलिखित राज्यों में किसमें शिक्षित का प्रतिशत सर्वाधिक है? आपको बताइए इनमें सबसे ज्यादा पढ़ा लिखा कौन है भाई? ये जो राज्य देख पा रहे हैं ना हम लोग, ये जो राज्य देख रहे हैं सबसे पढ़ा लिखा कौन होगा? अभी मैंने जस्ट बताया केरल हमारा हो जाएगी। परसेंटेज में पूछा जाएगा तो 2011 के जनगणना के अनुसार बिरानवे पॉइंट समथिंग थी, लेकिन अगर अभी मैं बताऊं तो संतानवे परसेंट तक हो चुकी है, ठीक है। चलिए, किस नगरीय क्षेत्र में प्रवासी संख्या का अंश सर्वाधिक है? बताइए मेरे भाई। प्रवासी की संख्या सबसे पहले तो याद रखिएगा कि प्रवासी किसे कहते हैं, प्रवासी कितने प्रकार के होते हैं। सबसे पहले ये क्वेश्चन आप लोगों को अच्छी तरह से याद करना है, ठीक है। तो आपसे पूछा गया कि प्रवासी की संख्या सबसे अधिक कहाँ है, तो मेरे दोस्तों बताएंगे मुंबई। जैसे मेरे दोस्तों झारखंड के लोग कहाँ जा रहे हैं? मुंबई। उड़ीसा के लोग कहाँ काम करने जा रहे हैं? मुंबई। तो इस तरह से सबसे ज्यादा प्रवासी कहाँ पे है? मुंबई पे, ठीक। चलिए सर क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट पे आते हैं। अनुमानित किस वर्ष भारत की जनसंख्या दो अरब हो जाएगी? एक बताएगा कि एक समय आएगी जब भारत की, जैसे अभी मान मान के चले मेरे दोस्तों कितना है, 140 करोड़ आबादी भाई, ठीक है। तो इस तरह से मेरे दोस्तों आपसे पूछा गया है कि किस साल तक हमारे देश की आबादी लगभग दो करोड़ हो जाएगी, ठीक है, दो अरब हो जाएगी, सॉरी दो अरब हो जाएगी, तो बताएंगे 2036 तक, ऐसा अनुमान लगाया गया है। क्वेश्चन नेक्स्ट पे आते हैं, निम्नलिखित में से कौन सा एक समूह भारत में विशालतम भाषाई समूह है? ठीक है, तो विशालतम भाषाई जो समूह है ना मेरे दोस्त, वो हमारा समूह क्या हो जाएगी? सी, भारतीय आर्य। क्या हो जाएगा मेरे भाई? भारतीय आर्य। ऑप्शन नंबर सी हमारा सही उत्तर हो जाएगी। सन 2011 के, सॉरी 2001 के जनगणना के अनुसार निम्नलिखित में से किस राज्य में नगरीय जनसंख्या के अनुपात सर्वाधिक है? 2011 के जनगणना हुई थी, इसके अकॉर्डिंग आप सभी को बता रहे हैं मेरे दोस्तों कि कौन सा ऐसा नगर है जिसकी जनसंख्या सबसे ज्यादा, तो बताएंगे सर हमारा तमिलनाडु हो जाएगी। कहां पे हो जाएगा? तमिलनाडु इसका राइट आंसर हो जाएगी। 2011 की जनगणना के अनुसार भारत की जनसंख्या कितनी थी? मोदी जी कहते थे मेरे सवा सौ करोड़ देशवासियों, कहते थे मेरे भाई, कहते थे या नहीं? आप लोग बताइए, कहते थे या नहीं? तो बोलेंगे सर कहते थे, तो हमारे एक सौ दो पॉइंट आठ करोड़, ठीक है। चलिए सर आते हैं सर अगला क्वेश्चन पे। भारत में राज्यों की कुल संख्या कितना है? सिंपल से क्वेश्चन पे अट्ठाईस राज्य। क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट पे आते हैं। 2011 के जनगणना के अनुसार किस राज्य का जनसंख्या घनत्व सबसे अधिक था? बहुत इंपॉर्टेंट मेरे भाई, और ये क्वेश्चन ही जो है जो हर साल आप लोगों के एग्जाम पूछे जाते हैं कि 2011 के जनगणना के अनुसार सबसे अगर कम पूछा जाएगा ना तो अरुणाचल प्रदेश एपी कितना भाई, एक किलोमीटर एरिया में मात्र सत्रह को व्यक्ति रहते हैं भाई, एक किलोमीटर एरिया में, ठीक है। लेकिन यहाँ पे सबसे ज्यादा पूछा गया तो बिहार में, क्या बताएंगे भाई, बिहार में ग्यारह सौ दो को व्यक्ति एक किलोमीटर एरिया में, एक किलोमीटर स्क्वायर एरिया में ग्यारह सौ दो को व्यक्ति रहते हैं, ठीक। चलिए सर क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट पे आते हैं। 2011 के जनगणना के अनुसार बिहार में प्रति वर्ग किलोमीटर की जनसंख्या घनत्व कितनी थी?
ठीक है, अभी मैंने जस्ट बताया मेरे दोस्तों, कभी 1102 भी रहता है और कभी कभी ऑप्शन में हम लोग देखने को मिलते हैं कितना मेरे दोस्तों, तो बताएँगे सर 1106 को भी। ठीक है, तो 1106 ही आप लोग, सॉरी हाँ 1106 ही आप लोग याद रखिएगा। कितना याद रखिएगा, एक किलोमीटर एरिया में कितना भाई, एक किलोमीटर स्क्वायर एरिया में 1106 को व्यक्ति रहते हैं। कहाँ? बिहार में। ठीक है, तो मैं फिर से कह रहा हूँ मेरे दोस्तों, जो भी स्टूडेंट चाहते हैं कि सर हमें फाइनल एग्जाम में अच्छी तरह से तैयारी करना है, तो मेरे दोस्त आप ट्यूशन कर रहे, कोचिंग कर रहे, कुछ भी कर रहे हैं आप, लेकिन मेरे दोस्त अगर आप अच्छी तरह से एग्जाम से पहले सेलेक्टेड question पढ़ना चाहते हैं तो आप ये याद रखिएगा, सबसे पहले प्ले स्टोर से Missile Classes के ऐप को डाउनलोड कीजिएगा। प्ले स्टोर से आप जैसे Missile Classes के ऐप को डाउनलोड करेंगे, बहुत सारे कोर्सेज नजर आएगी, पर मेरे दोस्तों आपको इस कोर्स को ज्वाइन कर लेना है। आप आर्ट्स के फाउंडेशन कोर्स को आप जब ज्वाइन करेंगे ना, जब आप सुबह और शाम दोनों टाइम जब आप ऑनलाइन क्लास करेंगे, तो मेरे दोस्त आपके अंदर में पता चलेगी कि पूरे साल भर में मैंने क्या पढ़ा, या कोई मुझे जो ट्यूशन पढ़ाए वो मुझे क्या पढ़ाया, और आज हम क्या पढ़ पा रहे हैं ओनली फॉर तीन सौ निन्यानवे रुपया में। इसलिए किसी भी तरह से मेरे दोस्त जाएँ, इस कोर्स को ज्वाइन कीजिए, सुबह शाम ऑनलाइन क्लास के माध्यम से अपने तैयारी को बेटर बनाइए। ठीक है, भारत में पूर्ण जनगणना पहली बार कब हुई थी बताइए? भारत में पूर्ण प्रकार वो मतलब मेरे दोस्तों देखिए एक बात मैं बता दूँ, जनगणना दो प्रकार का होता है। ठीक है, देखिए एक होता है सर हमारा अठारह सौ बहत्तर में हुई थी हमारा जनगणना, एक होता है सर अठारह सौ इक्यासी में। ये जनगणना हुआ था मेरे दोस्तों पांच साल बाद बाद, और ये जनगणना होती है मेरे दोस्तों दस साल बाद बाद। तो इसको हम लोग सफल जनगणना मानते हैं भाई। वही हमसे पूछा गया कि पूर्ण जनगणना या सफल जनगणना तो दो हजार उन्नीस अठारह सौ इक्यासी में, याद रखिएगा। ठीक है, चलिए सर question next पे आते हैं। किस राज्य में साक्षरता दर सबसे अधिक है? याद रखिएगा मेरे दोस्तों, मैंने अभी जस्ट बताया कहां पे, केरल में। ठीक है, question नेक्स्ट, 2011 के जनगणना के अनुसार भारत की साक्षरता का प्रतिशत कितना है? मतलब मेरे दोस्तों भारत में जो मोदी बार बार कहते थे ना, मैं सवा सौ करोड़, सवा सौ करोड़ है ना भाई, तो उसमें से कितना परसेंटेज लोग जो है ना पढ़ा लिखा था? तो बताएँगे सर लगभग चौहत्तर परसेंट पढ़ा लिखा था भाई, लगभग कितना, चौहत्तर परसेंट पढ़ा लिखा था। ऑप्शन नंबर हमारा क्या हो जाएगी, बी हमारा सही उत्तर हो जाएगा। निम्नलिखित में से नगरों का कौन सा वर्ग अपने पद अनुक्रमण के अनुसार क्रमबद्ध है? बताइए मेरे भाई। आप सभी को पता है कि हमारे देश में चार गो महानगर है भाई। के गो महानगर है भाई? चार गो महानगर है। के गो महानगर है? चार गो। नाम याद रखिएगा, मुंबई, कोलकाता, दिल्ली, चेन्नई। इसको याद रखिएगा भाई, चार गो महानगर का नाम याद रखिएगा। मुंबई, दिल्ली, कोलकाता, मुंबई, दिल्ली, कोलकाता, मुंबई, दिल्ली, कोलकाता, चार गो का नाम याद रखिएगा। ठीक है, भारत के निम्नलिखित राज्य में किस एक में जीरो से लेकर छह आयु वर्ग के बीच में लिंग अनुपात न्यूनतम है? भारत का वह कौन सा राज्य है जहां पे जीरो साल से लेकर छह साल के बीच में जो बच्चा है सबसे कम हमें देखने को मिलते हैं? वह बच्चा का रेशियो मेरे दोस्तों पूछा नहीं गया है, बल्कि हम सबसे पूछे गए हैं क्या, तो याद रखिएगा आपसे पूछा गया राज्य का नाम, तो बताएँगे सर हमारा पंजाब में। क्या देखिए पंजाब हमारा सही उत्तर हो जाएगी। भारत के निम्नलिखित राज्यों में किस एक में स्त्री साक्षरता न्यूनतम है? भारत के वह कौन सा राज्य है भाई, भारत का वो कौन सा राज्य है जहां पे महिला सबसे कम पढ़ा लिखा है भाई? बिहार में।
विश्वास ही नहीं लगेगा भाई किसी को, आपको भी यकीन नहीं होगा, हमें भी यकीन नहीं होगा। अरे बिहार में ही तो सबसे ज्यादा जॉब निकलता है, महिला भी दरोगा बनती है और कहा जाता है मेरे दोस्तों कि बिहार है ना भाई। चलिए चलिए अगला क्वेश्चन पे आते हैं। 2001 के जनगणना के अनुसार निम्नलिखित में से किस राज्य की जनसंख्या घनत्व अधिकतम थी, न्यूनतम थी? I am sorry, न्यूनतम पूछा गया है, ठीक है। 2011 के जनगणना के अनुसार पूछते हैं मेरे दोस्तों तो हम लोग चीख चीख कर कहते हैं, क्या पता है, अरुणाचल प्रदेश। तो 2011 और 2001 दोनों का आंसर हमारा अरुणाचल प्रदेश होगा, ठीक। चलिए सर क्वेश्चन नेक्स्ट पे आते हैं। भारत की कुल जनसंख्या का कितना प्रतिशत उत्तरी मैदान में बसा है? भारत की टोटल जनसंख्या का कितना परसेंटेज भाग जो है उत्तरी मैदान में बसा है? तो आधा भाग, याद रखिए कहां पे, आधा भाग। टोटल ऑप्शन नंबर हमारा क्या हो जाएगी, डी हमारा सही उत्तर हो जाएगा। विगत 100 वर्षों में लगभग पिछले 100 साल की भारत की जनसंख्या लगभग कितनी गुनी बढ़ेगी? आने वाले मेरे दोस्तों, आने वाले जो हमारे साल है 100 साल, अभी 2000 हम लोग का 2000 कितना चल रहा है, 2024, तो 3024 तक, 3024 तक 100 साल, 3024 तक हमारे देश की आबादी लगभग कितनी हो जाएगी? तो बताएंगे सर 5 गुना हो जाएगा। कितना भाई? 5 गुना हो जाएगी, ठीक है। क्वेश्चन नेक्स्ट पे आते हैं सर, इनमें से किस राज्य की जनसंख्या सबसे अधिक है? अब बताइए, देखिए सबसे ज्यादा अगर मैं पूछूंगा तो वो हमारा उत्तर प्रदेश होगी, सबसे जनसंख्या, सबसे ज्यादा जनसंख्या पाया जाता है उत्तर प्रदेश में, ठीक है। सबसे कम पाया जाता है मेरे दोस्तों सिक्किम में। भारत के सबसे ज्यादा आबादी वाला राज्य बताएंगे सर उत्तर प्रदेश, सबसे कम सिक्किम। क्षेत्रफल की दृष्टि से सबसे बड़ा देश अगर मैं राज्य में पूछूं तो हमारा क्या हो जाएगी, सबसे क्षेत्रफल की दृष्टि से राजस्थान। लेकिन सबसे कम पूछा जाएगा तो उसको हम लोग क्या बोलेंगे, सबसे कम अगर आपसे पूछा जाएगा मेरे दोस्तों वो बोलेंगे सर गोवा, ठीक है। तो यहाँ पे एक क्वेश्चन पूछा गया कि अब तो ना तो गोवा नजर आ रही है और ना हमारा क्या नजर आ रहा है, ना हमारा उत्तर प्रदेश नजर आ रही है। तो आपको बताना इन चार राज्यों में सबसे ज्यादा जनसंख्या कहां पाए जाते हैं, तो बताएंगे सर उड़ीसा में। कहां पे? उड़ीसा हमारा सही उत्तर हो जाएगा। भारत में सबसे कम जनसंख्या किस राज्य में पाया जाता है? तो मैंने अभी जस्ट बताया सबसे ज्यादा कम पाया जाता है भाई सिक्किम पे। कहां पे? सिक्किम पे। 2001 के जनगणना के अनुसार भारत की जनसंख्या कितना प्रतिशत अशिक्षित थी? तो मैंने अभी जस्ट बताया भाई लगभग चौहत्तर परसेंट। तो यहाँ ऑप्शन दिया हमारा कितना, पचहत्तर परसेंट। ऑप्शन नंबर डी हमारा राइट आंसर हो जाएगा। क्या हो जाएगा भाई? अट्ठाईस का अट्ठाईस में क्वेश्चन कुछ और पूछा गया था क्या भाई? 2001, I am really sorry भाई, ये तो मैं डाटा आप लोगों को 2011 के जनगणना के अनुसार बताया था, sorry I am really sorry. 2011 के जनगणना के अनुसार अगर आपसे पूछे तो पचहत्तर परसेंट, लगभग चौहत्तर परसेंट था, चौहत्तर पॉइंट जीरो परसेंट पढ़ा लिखा था भाई। लेकिन आपसे ना 2011 नहीं 2001 का पूछा गया है तो बताएंगे सर 35 परसेंट। ये 10 साल के अंदर में हमारा देश इतना वृद्धि हुई, इतना विकास किए कि इसके दुगुना हमारा देश शिक्षित बन गए, ठीक है भाई। चलिए अगला क्वेश्चन पे आते हैं। भारत में विश्व की कुल जनसंख्या के कितना प्रतिशत लोग बसे हुए हैं? भारत में पूरा विश्व का, पूरा विश्व है भाई, ये पूरा विश्व है हमारा, तो पूरे विश्व में कुल जनसंख्या के कितने प्रतिशत लोग बसे हैं भारत में? देखिए हमसे किसे में पूछा गया भारत में, तो लगभग 16 परसेंट भाई, लगभग कितना, 16 परसेंट इस पूरे ब्राह्मण का सोलह परसेंट जो है क्षेत्रफल लेता है कौन? सॉरी, जनसंख्या लेता है कौन? तो बताएँगे सर भारत, ठीक है। चलिए अकेले भारत की जनगणना के अनुसार निम्नलिखित में से कौन नगर की परिभाषा का अंग नहीं है? देखिए मेरे दोस्त, हमें परिभाषा का अंग जो है नहीं पूछा गया, तो बताएँगे सर पचहत्तर परसेंट से अधिक जनसंख्या का प्रतिशत ग्रामीण, ग्रामीण का मतलब प्राथमिक क्षेत्र का मतलब ग्रामीण, ग्रामीण का मतलब कृषि, कृषि का मतलब मछली पालन, मछली पालन का मतलब पशुचारण, पशुचारण का मतलब खनन, ये सब चीज हमें देखने को नहीं मिलता है, ठीक है। क्वेश्चन नेक्स्ट बात है, किस भाषा का परिवार की जनसंख्या सबसे कम है भाई? सबसे कम किस भाषा का परिवार है? तो बताएँगे सर हमारा राइट आंसर होगा चीनी तिब्बत। क्या हो जाएगी भाई? चीनी तिब्बत। आते हैं सर अगला क्वेश्चन पे, 2011 की जनगणना के अनुसार भारत की जनसंख्या कितनी थी? अभी मैंने जस्ट बताया मेरे दोस्तों 2011 के जनगणना के अनुसार मेरा मोदी जी कहते थे सवा सौ करोड़ देशवासियों। ये जो हमारा था ना मेरे भाई, ये 2000, ठीक है, ये हमें लग रहा है दो हजार, सॉरी, 2001 के जनगणना के अनुसार हमारा इतना करोड़ आबादी थी, ठीक है। चलिए सर क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट, निम्नलिखित में से कौन औद्योगिक नगर है? इसमें आपको बताना है औद्योगिक नगर हमारा क्या हो जाएगा? जामशेदपुर। औद्योगिक नगर क्या पूछा जाएगा? जामशेदपुर हमारा, ठीक है। 2011 के जनगणना के अनुसार किस राज्य की जनसंख्या घनत्व तो सबसे कम है? बताए मेरे दोस्त, मैंने अभी जस्ट बताया अरुणाचल प्रदेश। एक किलोमीटर एरिया में कितना व्यक्ति रहता है? सत्रह व्यक्ति। 2011 के जनगणना के अनुसार बिहार की जनसंख्या कितनी थी भाई? 2011 के जनगणना, देखिए ये क्वेश्चन आपके एग्जाम पर नहीं आएगा भाई, इसको छोड़ दीजिए। निम्नलिखित राज्यों में किसकी जनसंख्या सर्वाधिक है भाई? अब इसमें पूछा गया है, इसमें चार गो राज्य दिया गया है, इन चारों राज्य में सबसे ज्यादा जनसंख्या कहाँ पाई जाती है? उत्तर प्रदेश में, ठीक। क्वेश्चन नेक्स्ट पे आते हैं, 2011 के जनगणना के अनुसार भारत में नगरीय आबादी कितनी थी भाई? कितना परसेंटेज नगरीय आबादी थी, यह हमसे और आपसे पूछा गया, तो बताएँगे सर लगभग 31 परसेंट। कितना? लगभग 31 परसेंट सर। क्वेश्चन नेक्स्ट पे आते हैं, जानकी की संक्रमण की अंतिम अवस्था में क्या होता है? जानकी की जो हमारे होती है भाई, इसमें जनसंख्या के बारे में अध्ययन किया जाता है। संक्रमण की अंतिम अवस्था में जो होती है ना मेरे दोस्त, वो होता है हमारा जन्म दर एवं मृत्यु दर दोनों उच्च होता है भाई। क्या होती है? जन्म दर और निम्न मृत्यु दर दोनों उच्च होता है, ठीक है। 2011 के जनगणना के अनुसार भारत में ग्रामीण आबादी कितनी है? 2011 के जनगणना के अनुसार भारत में ग्रामीण आबादी कितनी थी? लगभग पचासी परसेंट, ठीक है। भील जनजाति मुख्यतः केंद्रित है भाई। भील जनजाति सबसे ज्यादा कहाँ पाए जाते हैं? तो बताएँगे सर भील जनजाति पाए जाते हैं हमारा चंबा जिला में। कहाँ पे? चंबा जिला में, ठीक है। क्वेश्चन नेक्स्ट पे आते हैं। अगला क्वेश्चन जाने से पहले मेरे दोस्तों, जो भी कैंडिडेट चाहते हैं सर हमें फाइनल एग्जाम पे अच्छी तरह से तैयारी करना है, तो प्ले स्टोर से आप लोग Missile Classes के ऐप को डाउनलोड कर लीजिए और डाउनलोड करने के बाद आर्ट्स के फाउंडेशन कोर्स में जरूर ज्वाइन कीजिए। सुबह शाम इसमें ऑनलाइन क्लासेस हो रही है और मेरे दोस्तों इसी ऑनलाइन क्लास के माध्यम से आप लोगों को मैं सिलेक्टेड क्वेश्चन प्रोवाइड कर रहा हूँ फाइनल एग्जाम के अकॉर्डिंग। तो आप लोग लेट ना करें, जाएँ ज्वाइन कीजिए और ऑनलाइन क्लास के माध्यम से कम से कम पैसा में अच्छे से अच्छी शिक्षा को आप प्राप्त कर सकते हैं घर बैठे, ठीक है। तो चलिए सर क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट पे आते हैं सर।
2011 की जनगणना के अनुसार भारत के किस राज्य की जनसंख्या सबसे कम थी भाई? देखिए 2011 के जनगणना अनुसार सबसे हमारा सबसे कम जो हमारा सिक्किम हो जाएगी। क्या जाएगी मेरे भाई? सिक्किम हमारा राइट आंसर हो जाएगी, ठीक है। निम्नलिखित में से भारत के किस राज्य में जनसंख्या घनत्व न्यूनतम है? तभी मैंने जस्ट बताया हमारा अरुणाचल प्रदेश इसका राइट आंसर। बहुत ही अच्छी तरह से समझ में आ गया होगा। मिलते हैं इसी तरह से नेक्स्ट पार्ट में। Hello everybody.